यशोदा नंदन भगवान श्रीक्रष्ण का आज चन दिवस है और ऐसे मैं पूरे ब्रच्छेत्र में एक अलग ही खास चड़ा देखने को मिल रही है और आज हम बाके विहारी मंदिर परसर में ब्रंदावन में मौझूद हैं और आपके सकते हैं कि जैसे ही मंदिर के कपाट खोले गए हैं भक्तों का एक जवर्दस्त रेला इस समय मंदिर पांगण में हैं और लगातार वो अपने इश्ट देव भागवान श्रीक्रष्ण के दर्शन कर रहे हैं तस्वीरों के जरिये मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि मंदिर पांगण में पैर रखने की भी जग कि मंद्र कर रहे हैं और जानवान श्रीकरष्ण के दर्शन करना चाहता है और जन्वास्टमी की बख्च कि आज अश्टमी है लेकिन रोहिणी नशक्र कल पढ़ रहा है में कई सारे भगवान-चिब के मंदिर के मंदौ में मनाई जाएगी लेकिन बाके बाकि yes यसे ही पूरी रात वर आज लिगातार जो आपने जो भक्त-λοग है वह काना के दर्शन करने आएंगे यशोदा नंदन के लिए हर कोई व्याकुर है हर कोई उनके दर्शन करके लाप राप करना चाहता है कि दर्शन करना चाहता है और जन्माश्टमी आज भी बनाई जा रही है जो दो दिन जन्माश्टमी बनाई जा रही है उसके पीछे की जो वजह है जो यह है कि आज अश्टमी है बहुत प्रत महीने की बक्ष की आज अश्टमी है लेकिन रोहिणी नशत्र कल पड़ रहा है अश्टमी मनाई जा रही है आप देशक्ते हैं बहुत बहुत तस्वीर है इस समय देखने को मिल रहा है बक्ती का एक रहला इस समय मंदिर पर सर में दिखाई दे रहा है तो कुल मिला के ऐसे ही पूरी रात भर आज लगातार जो अपने जो भक्त लोग हैं वो अपने काना क दर्शन करने आएंगे यशोदा नंदन, कष्ण मुरारी, भगवान शुरी कष्ण को के दर्शन के लिए हर कोई व्याकोर है हर कोई उनके दर्शन करके लाप राप करना चाहता है व्यंदावन से कैमरा पता मेरी सिंग के साथ अधरबाद ज्याए ABP गंगा सबसे पहले खबरे पाने के लिए ABP गंगा को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीज़े, फेस्बुक पर लाइक कीज़े, फेस्बुक पेज है www.facebook.com.abpgंगा, ट्वीटर पर भी फॉलो कीज़े, हमारा ट्वीटर है twitter.com.abpgंगा